तो दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Sayan RC और मैं आज आ रही हूं आपके लिए थोड़ा concept of bonding and hybridization. So देखो, पूरा एकदम खेलते खेलते समझ लो जे बॉन्डिंग कैसा होता है, छोटा छोटा कॉन्सेप्ट और हाइब्रिडाइजेशन कैसा होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखो, ये लड़का, एक लड़का और एक लड़की, जो लड़का उसको हम डिनोट कर रहे हैं बाय कैपिटल ए एंड जो लड़की है इधर उसको हम डिनोट कर रहे हैं कैपिटल बी, ठीक है। तो दोनों घूमने जा रहा है, पर दोनों के पास एक ही बैग है, तो क्या होगा, उस एक बैग में लड़का का कपड़ा भी रहेगा और लड़की का कपड़ा भी रहेगा, पर ये जो बैग है वो बैग कोई अकेला हैंडल नहीं कर सकता, लड़का भी नहीं कर सकता और क्या लड़की भी नहीं कर सकता। इसीलिए बैग के अंदर दोनों का सामान है और वो जो एक बैग है, वो जो बैग है वो दोनों शेयर कर रहा है। देखो दोनों शेयर कर रहा है, तो एक ही बैग है, बैग के अंदर दोनों का कपड़ा मौजूद है एंड दोनों का कपड़ा जो एक बैग में मौजूद है वो दोनों, वो बैग का दो हैंडल है, एक हैंडल लड़का पकड़ के रखा है और दूसरा हैंडल लड़की पकड़ के रखी है। तो इसको हम केमिस्ट्री में कैसे कह सकते हैं, ए जो एटम है इसका एक इलेक्ट्रॉन है एंड बी जो है उसका एक इलेक्ट्रॉन है। एक इलेक्ट्रॉन ए दिया है और एक इलेक्ट्रॉन बी दिया हुआ है। तो इससे क्या होगा, इसके साथ एक बॉन्ड फॉर्म होगा, इसके साथ एक बॉन्ड फॉर्म होगा। मतलब ए एटम से इलेक्ट्रॉन क्लाउड आया, कितना इलेक्ट्रॉन का, एक इलेक्ट्रॉन क्लाउड, इलेक्ट्रॉन का इलेक्ट्रॉन क्लाउड आया, और दूसरे तरफ बी से भी एक इलेक्ट्रॉन का इलेक्ट्रॉन क्लाउड आया। उसके बाद क्या हुआ, एक बॉन्ड फॉर्म हुआ। तो वो जो बॉन्ड है एक ही बॉन्ड है, पर एक बॉन्ड के अंदर जो बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन होता है, मतलब दो जो, दो जो इलेक्ट्रॉन है वो दो इलेक्ट्रॉन एक ए ने दिया है और एक बी ने दिया है, मतलब इक्वल शेयरिंग। तो जो बॉन्ड फॉर्मेशन हुआ है उसको हम क्या कह सकते हैं, कोवैलेंट बॉन्ड। पर एक चीज ध्यान में रखना पड़ेगा, क्या, देखो ये जो दोनों हैं, ये दोनों हेटेरो एटम है, मतलब ये लड़का है, ये लड़की है। पर अगर ये लड़की ना होकर एक लड़का होता तो क्या होता? ए भी ए होता, ए भी ए होता, एंड उधर भी एक कोवेलेंट बॉन्ड होता, उसके अंदर ये जो लड़का है वो उसका जो सामान है वो जिस बैग में है, इधर जो लड़का होता उसका सामान भी एक ही बैग में होता। मतलब एक बैग में के अंदर दोनों का सामान है, एक बैग के अंदर दोनों का सामान है, पर बैग एक ही है पर हैंडल दो है। ओके, तो एक handle which is carried by that boy and the other handle which is carried by the girl. Okay, now comes to ionic bond. Ionic bond में क्या होता है, एक लड़का और एक लड़की घूमने जा रहा है, हेटेरो एटम है, ऑब्वियसली हेटेरो एटम है। लड़के को हम क्या से क्या, क्या से डिनोट कर रहे हैं? ए से, और लड़की को बी से। तो इधर क्या हो रहा है, दोनों बैग है, एक बैग के अंदर ये जो लड़का का सामान है वो है, और, और एक जो बैग है उसके अंदर लड़की का सामान है। तो इधर लड़की चालाक है, इसका मतलब क्या है, लड़का चालाक नहीं है पर केमिस्ट्री में उसका ही इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है। तो इधर क्या हो रहा है, ये जो लड़की है वो अपना दोनों हाथ उठा के बोल दिया, नो मैं कुछ भी कैरी नहीं कर सकता हूं, मैं कुछ भी कैरी नहीं कर सकता हूं, पर मैं, मेरा एक बैग रहेगा और उसके अंदर मेरा सामान रहेगा, तो उस बैग को तुमको कैरी करना पड़ेगा। ठीक है, तो क्या हो गया, ये जो लड़की है उसका एक बैग है, उसके अंदर उसका सामान है, लड़का का, लड़का भी घूमने जा रहा है, तो ये जो बॉय है वो भी घूमने जा रहा है, पर उसका भी एक अलग सा बैग है एंड उसके अंदर उसका सामान है। तो दोनों बैग दोनों का सामान, मतलब ये जो बॉय है उसका तो खुद का एक सामान है, एंड गेन ये जो लड़की है उसका सामान वो लड़के को दे दिया। तो क्या हो गया, ये हो गया आपका आयोनिक टाइप ऑफ बॉन्ड। पर ये जो लड़की है ज्यादा दूर नहीं, बट वो लड़का से ज्यादा सेपरेट नहीं जा सकता। क्यों? क्योंकि एक ड्राइविंग फोर्स इधर होता है। क्या ड्राइविंग फोर्स? क्योंकि ये लड़की का सामान इस लड़के के पास है, एंड इस लड़के का भी माथा में क्या घूम रहा है, दिमाग में क्या चल रहा है, क्या मेरे पास उसका सामान है, तो उसको भी जाने नहीं देना चाहिए। तो क्या होगा, तो बी का जो इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन किसको दे दिया, ए को दे दिया। उसके बाद तो after accepting the electron it will become A negative, and after donating the electron ये हो गया आपका बी प्लस। तो एक ए माइनस और एक बी प्लस, ए हो गया आपका आयोनिक बॉन्ड।
मतलब एक में इलेक्ट्रॉन है जो भी हो, और बी एटम का इलेक्ट्रॉन पूरा ही ए एटम को शेयर कर दिया। मतलब समझो Na and chlorine, sodium and chlorine. तो सोडियम में क्या है, one S two, two S two, two P six, three S one है, मतलब इलेवन इलेक्ट्रॉन है। और क्लोरीन में क्या है, वैलेंस शेल में क्या है, one three S two, three P five. तो क्या होता है, सोडियम एक इलेक्ट्रॉन को छोड़ दिया, छोड़ देने के बाद क्या हो गया, वो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन गेन कर लिया। और क्लोरीन क्या हुआ, chlorine after accepting the electron from the sodium it will gain the electron configuration, stable electron configuration of argon. So that's why after gaining the stable electron configuration by both the two, sodium electron छोड़ रहा है, क्लोरीन इलेक्ट्रॉन ले रहा है। तो सोडियम अगर इलेक्ट्रॉन छोड़ रहा है तो क्या होगा, उसका इलेक्ट्रॉन दस इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, नियॉन का कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगा, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है। और chlorine after gaining the electron it will have eighteen electron, that's why it again it will be stable. So after that ionic interaction, that will type of ionic bond. सामान दोनों के पास दो बैग है, एक का सामान ए वो कैरी कर रहा है और बी का सामान वो इसके अंदर दे दिया। अब देखो एक स्पेशल टाइप ऑफ बॉन्डिंग है, वो क्या है, coordinate covalent bond. Coordinate covalent bond क्या है, ये जो लड़का है वो बोल रहा है ठीक है कोई बात नहीं है, मैं, ए, मेरे पास बैग भी नहीं है और मैं सामान भी नहीं लूंगा, मु-, मेरा जहां घूमने जाना वहां से सामान खरीद लूंगा, तुम, अ, मेरा बैग का कोई जरूरत नहीं है और मेरा कोई सामान भी लेने का जरूरत नहीं है, ठीक है। तो अब क्या क्या हो रहा है, तो ये लड़की, ये लड़की ने बताई कि मेरा तो सामान लेना पड़ेगा along with a bag. So क्या है, ये लड़की अपना बैग लिया है, उसके अंदर अपना सामान ले लिया। उसके बाद लड़का बोल रहा है मैं तो कुछ भी नहीं लिया हूं, पर तुम्हारा, अ, तुम कैरी करने में तुम्हारे, अ, तुम्हारे दिक्कत हो सकता है, तो क्या कर रहे हो, एक हैंडल लड़की ने पकड़ा, एक हैंडल बॉय ने पकड़ा है। पर ये जो बैग है, इस बैग के अंदर इस बॉय का कोई भी सामान, सामान नहीं है। सो, अगर मैं केमिस्ट्री के, अ, केमिस्ट्री के तरफ से मैं अगर मैं बोलना चाहूं तो क्या होगा, बॉय को मैं बोल रहा हूं ए एटम, एंड जो बी है, बी एटम का दो इलेक्ट्रॉन ए एटम को दे दिया है। एंड उसके बाद वो जो दोनों इलेक्ट्रॉन ए लिया हुआ है, पर बी पूरा छोड़ ही नहीं है। बी जो मतलब बी का जो दो इलेक्ट्रॉन है, वो दो इलेक्ट्रॉन पूरा इसको नहीं दिया हुआ है। तो क्या होता है, जो बी का जो दो इलेक्ट्रॉन है, जो ए को दिया हुआ है, वो दो इलेक्ट्रॉन दोनों इक्वली शेयर कर रहा है। पर इसको मैं कोवैलेंट बॉन्ड से नहीं लिख सकता हूँ। तो क्या होगा, जो बी एटम है वो एटम के तरफ से ए एटम का तरफ एक एरो हेड होगा। जो बी एटम है वो एटम के तरफ से ए एटम के तरफ एक एरो हेड होगा। तो इसको मैं और भी तरीके से लिख सकता हूँ। कैसा? बी ने दे दिया इसीलिए प्लस, एंड कौन लिया हुआ है, ए लिया हुआ है इसीलिए माइनस। सो ए हो गया आपका कोऑर्डिनेट कोवैलेंट बॉन्ड, मतलब दो इलेक्ट्रॉन बी के पास है, ए के पास समझ लो वैकेंट ऑर्बिटल है, तो उस वैकेंट ऑर्बिटल में बी एटम का जो दो इलेक्ट्रॉन है वो दिया, दे दिया। तो उसके बाद क्या हो गया, एक बॉन्ड फॉर्म हो गया। तो बॉन्ड कैसा होगा, एरोहेड होगा, मतलब बी के तरफ से ए के तरफ में, ठीक है। तो अब चलो, अगर मैं हाइब्रिडाइजेशन में चला जाऊँ तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पढ़ने से पहले एक जनरल हाइब्रिडाइजेशन तुम सभी लोगों का पढ़ना चाहिए, sp3, sp2 and sp। सो पहले मैं sp3 को करने जा रहा हूँ। तो देखो क्या है, कार्बन का इलेक्ट्रॉन नंबर कितना है, 6 हो गया 6। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करो, क्या होगा, one S two, two S two, two P two, ठीक है। बॉक्स डायग्राम कर लो, एक बॉक्स उसके अंदर one S two, then two S two, then two P two, ये हो गया आपका वैकेंट, मतलब ये हो गया आपका एस ऑर्बिटल। और ये जो पी ऑर्बिटल है, पी ऑर्बिटल के ऊपर, पी ऑर्बिटल के अंदर कितना घर होगा, तीन घर होगा, P X, P Y and P Z, P X, P Y and P Z. तो पी एक्स है पहले, उसके बाद पी वाई है, उसके बाद पी जेड है। तो एस ऑर्बिटल का एनर्जी के ऊपर किसका एनर्जी होता है, पी का एनर्जी होता है। मतलब ये जो टू एस ऑर्बिटल है उसका एनर्जी लोअर्ड होगा और ये जो पी ऑर्बिटल है उसका एनर्जी ऊपर होगा, ठीक है। बट ये जो तीनों ऑर्बिटल है, मतलब P X, P Y, P Z, ये जो तीन ऑर्बिटल है वो तीनों का ऑर्बिटल जो है उसका एनर्जी सेम है। तो इसीलिए हम क्या बोलते हैं, ये P X, P Y, P Z, these three orbitals are degenerate in nature. Okay, So this 1s2, this 1s2, that will be an inert shell, inner shell. And after that, this 2s2 and 2p2, this is known as valence shell. Okay. पर बॉन्डिंग जब होगा, मतलब जब C S P three form होगा, पर अगर अब सी एच फोर फॉर्म करना चाहो, C C L four form करना चाहो, तो क्या होगा? ऐसे नहीं फॉर्म होगा। तो क्या होता है तब? Carbon will extract an energy that will known as excitation energy. So after gaining the excitation energy, the electron present in 2s2, that will transfer to, that will transfer to 2pz. Okay? पर तुम एक क्वेश्चन कर सकते हो मुझे, ये जो वन एस टू जो इलेक्ट्रॉन है वो इधर क्यों नहीं गया? मतलब वन एस टू का एनर्जी बहुत नीचे है, उसके ऊपर है टू एस टू। देखो वन एस का एनर्जी, अगर मैं एनर्जी प्रोफाइल आप लोगों को दिखाऊं तो क्या होगा, एक है नीचे वन एस, उसके ऊपर है टू एस, उसके ऊपर है टू पी। देखो ये जो लेवल है, तीनों लेवल, तीनों पी ऑर्बिटल का एनर्जी लेवल सेम है, इसीलिए हम बोलते हैं क्या, जो पी ऑर्बिटल है, this three orbitals have degenerate in nature. Okay, so क्या हो रहा है देखो, इधर वन एस ऑर्बिटल, इधर टू एस ऑर्बिटल। अगर मैं इधर बाहर से इधर एनर्जी दूं, कौन सा एनर्जी? एक्साइटेशन एनर्जी। तो अगर मैं एक्साइटेशन एनर्जी दूं तो क्या हो रहा है, टू एस से इलेक्ट्रॉन देखो कहां पर जा रहा है, टू एस से इलेक्ट्रॉन जा रहा है उधर पीजेड में। इधर देखो, इधर मैं कर दिया पीएक्स, इधर पीवाई, इधर पीजेड। सो ये आ गया आपका पीएक्स, ये आ गया आपका पीवाई, ये आ गया आपका पीजेड। तो देखो टू एस से पीजेड जा रहा है। सो एनर्जी गैप कितना है यहां से यहां तक, तो ये जो गैप है, इस गैप का जो एनर्जी है वो एक्साइटेशन एनर्जी सप्लाई कर सकता है। बट अगर तुम यहां से ले जाना चाहो, वन एस से इलेक्ट्रॉन को अनपेयर्ड करके पीजेड को ले जाना चाहो, तो जो जितना अमाउंट ऑफ एनर्जी गैप है वो एक्साइटेशन एनर्जी सप्लाई नहीं कर सकता है। ठीक है, so after gaining the excitation energy, the electron present in the 2s orbital, it will be unpaired and one electron will be transferred to pz orbital.
Whereas the energy, the amount of energy required to transfer the electron from 1s orbital to pz orbital, it will be very high. It will be very high. That's why that electron that cannot be unpaired and transferred to pz orbital. Okay? तो क्या होता है, 2s orbital उधर चला गया। अब देखो, अब तुम अभी भी तुम बॉन्ड नहीं कर सकते, अभी भी तुम कोवैलेंट बॉन्ड चारों हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड नहीं कर सकते हो। क्यों? क्योंकि अगर तुम CH मीथेन का स्ट्रक्चर देखो तो क्या होगा, all the bond, all the bond are equal in nature. पर अगर तुम ये जो 2s ऑर्बिटल है और ये जो तीनों p ऑर्बिटल है, तो हर एक ऑर्बिटल के साथ अगर तुम एक हाइड्रोजन ऑर्बिटल का जो इलेक्ट्रॉन है अगर तुम पेयर करके चारों के चारों बॉन्ड फॉर्म करो तो वो चारों बॉन्ड का एनर्जी डिफरेंट हो जाएगा एंड नेचर भी डिफरेंट होगा। क्यों नेचर डिफरेंट होगा? तो देखो क्यों नेचर डिफरेंट होगा। तुम इधर एक वन एस ड्रॉ करो हाइड्रोजन का और इधर तीन हाइड्रोजन ड्रॉ करो वन एस का। मतलब अगर तुम इसके साथ एक बॉन्ड फॉर्म करो, इसके साथ एक बॉन्ड कोवैलेंट बॉन्ड फॉर्म हो गया, फॉर्म हो गया, इसके साथ एक कोवैलेंट बॉन्ड फॉर्म हो गया, मतलब क्या? मतलब by sharing electron, by sharing electron ये जो तीनों बॉन्ड, तीनों बॉन्ड हो गया, ठीक है। तो ये जो तीनों बॉन्ड हो गया, इस बॉन्ड का नेचर क्या है? One s of hydrogen with two p of carbon, one s of hydrogen with two p of carbon, one s of hydrogen with two p of carbon, ठीक है। और अगर तुमने ये बॉन्ड फॉर्म किया तो ये क्या होगा? One s of hydrogen and two s of carbon. मतलब तुम्हारा तीन बॉन्ड हुआ क्या कॉन्फ़िगरेशन में? One s of hydrogen plus two p of carbon, ये तीनों बॉन्ड हुआ, तीनों बॉन्ड का नेचर ये हुआ। और जो एक बॉन्ड हुआ उसका नेचर क्या है? One s of hydrogen with two s of carbon, अलग हो गया ना। चारों के जो चारों बॉन्ड है उस चारों बॉन्ड के अंदर जो तीन बॉन्ड अलग हो गया, तीनों बॉन्ड का नेचर तुम्हारे पास इधर अलग हो गया। तीनों बॉन्ड का नेचर हो गया one s of hydrogen by equally sharing, equally sharing one s of hydrogen, मतलब हाइड्रोजन का जो वन एस ऑर्बिटल है उसके अंदर जो एक इलेक्ट्रॉन है वो किसके साथ शेयर हुआ? कार्बन का जो पी, तीनों जो पी इलेक्ट पी ऑर्बिटल है उसके अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ शेयर हो गया। मतलब तुम्हारा तीन बॉन्ड हो गया, वो तीनों बॉन्ड का नेचर हो गया आपका three one s of hydrogen and two p of carbon. पर और एक जो बॉन्ड हुआ है, और एक जो बॉन्ड हुआ है, वो बॉन्ड का नेचर क्या है? देखो, two s of carbon with one s of hydrogen, अलग हो गया ना। तो ऐसे तो नहीं होता है, हर एक जो बॉन्ड होगा मीथेन का वो सभी का नेचर, सभी का एनर्जी सब सेम होगा। तो इसीलिए क्या होता है, जो आफ्टर एक्साइटेशन ऑफ एनर्जी, ये जो अनहाइब्रिडाइज्ड एक्साइटेड स्टेट है, अभी भी कोई भी बॉन्डिंग नहीं हुआ इधर। तब क्या होगा, देखो एक मैं आसान तरीके से समझा रहा हूं, समझ लो देयर आर फोर प्लेट्स, मतलब समझो तुम फोर फ्रेंड हो, फोर फ्रेंड चारों प्लेट में चारों टाइप्स ऑफ फूड लेके बैठ गए हो। एक प्लेट में क्या है, एक लड़का उसके हाथ में एक प्लेट है, उस प्लेट में क्या है, राइस। तो राइस तो अकेला नहीं खा सकता ना, राइस तो राइस को खाने के लिए कुछ तो उसको मिक्स करने के लिए कुछ तो चाहिए, दाल या वेजिटेबल या मटन या चिकन, तो कुछ तो चाहिए ना। तो अकेले अकेले तो राइस तो नहीं खा सकते, तो राइस है एक लड़के के प्लेट में। सो दूसरा जो लड़का है उसका प्लेट में क्या है, सिर्फ वेजिटेबल है। दूसरा जो लड़का है उसका प्लेट में क्या है, सिर्फ दाल है, सिर्फ दाल। तो कोई भी लड़का सिर्फ दाल क्या खा, खा सकता है क्या? नहीं तो ना। तीसरा जो लड़का है उसका प्लेट में सिर्फ वेजिटेबल है और कुछ नहीं है। तो विदाउट राइस विदाउट दाल क्या सिर्फ वेजिटेबल खा सकता है? कोई भी नहीं खा सकता है। ऑन एट द एंड जो फोर्थ लड़का है, जो तुम्हारा जो फोर्थ दोस्त है, मतलब चार नंबर जो दोस्त है, उसका प्लेट में सिर्फ चटनी है। तो उस वो जो लड़का है वो भी सिर्फ चटनी नहीं खा सकता। मतलब ये जो राइस, ये जो दाल, ये जो वेजिटेबल और ये जो चटनी अलग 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 करके चारों जो बॉयज है वो चारों बॉयज के प्लेट के अंदर जो अलग अलग चीज है वो अकेले अकेले नहीं खा सकता। इसीलिए क्या होगा, इसीलिए ये जो देयर आर फोर बॉयज, वो फोर बॉयज अपने आप कंसल्ट किया है। तो क्या कंसल्ट कर लिया है, तो बोल रहे चलो हमारे पास चारों प्लेट है एंड चारों प्लेट के अंदर चार अलग अलग चीज है, तो एक काम करो, हर एक जो प्लेट है उसके अंदर सबको इक्वली डिवाइड करो।
सबको इक्वली। तो डिवाइड करने के पहले आस्क कर लिया, अच्छा तो तुम दाल खाओगे ना? तो सभी ने बोला हाँ हम सब लोग दाल खाएँगे। अच्छा आप सब लोग वेजिटेबल खाओगे ना? हाँ हम सब लोग वेजिटेबल खाएँगे। आप सब लोग चटनी खाओगे? हाँ हम सब लोग चटनी खाएँगे। और भात, हाँ ये तो पूछना का कोई पूछने की कोई बात नहीं है, सभी लोग भात खाएँगे। तो there are four plate, four plate के अंदर फोर जो फूड है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हुआ। मतलब देखो फोर प्लेट को मिला के मैंने कितना प्लेट फॉर्म किया है, चारों के चारों प्लेट फॉर्म किया है। एंड वो जो चारों के चारों प्लेट है, हर एक प्लेट में, हर एक प्लेट में देखो राइस का बोल है, दाल का बोल है, वेजिटेबल का बोल है और चटनी का भी बोल है। मतलब ये जो चारों प्लेट मैंने बनाया, हर एक प्लेट में हर एक जो इंग्रेडिएंट, मतलब जो राइस, दाल, वेजिटेबल, चटनी, हर एक प्लेट में तो हर एक चीज है, कंबाइन कर लिया। तो अब हर एक प्लेट का वैल्यू इक्वल आ गया, हर एक प्लेट का वैल्यू इक्वल आ गया। मतलब ये जो प्लेट है, इस प्लेट का जो वैल्यूएशन है वो इस प्लेट के साथ सेम हो गया, इस प्लेट का वैल्यूएशन इस प्लेट के साथ सेम हो गया, इस प्लेट के वैल्यूएशन। तो वो जो चार लड़के और चार बॉयज है वो कोई भी प्लेट का खाना खा सकता है। मतलब हर एक प्लेट में राइस भी है, राइस को दाल के साथ मिक्स करके उसके बाद वेजिटेबल को मिक्स करके and at the end chutney एकदम फ्रेशमेंट हो जाएगा। तो क्या हो गया, जो ये जो चारों जो प्लेट है वो चारों प्लेट कोई भी आदमी और कोई भी लड़का खा सकता है। इसी को हम केमिस्ट्री में बोलते हैं हाइब्रिडाइजेशन। देखो चलो इधर आओ, ये जो लास्ट का जो पेज है उसमें क्या था, अनहाइब्रिडाइज्ड एक्साइटेड स्टेट। उसमें मैंने क्या बोला था, बॉन्डिंग नहीं कर सकते हो आप, इसके लिए चले आओ। One s electron, one s orbital का इलेक्ट्रॉन वो बहुत नीचे है, उसके ऊपर क्या है टू एस, उसके ऊपर क्या है two p, there are three two p orbital. तो क्या हो गया, ये जो एस ऑर्बिटल और ये जो तीनों ऑर्बिटल, तीनों पी ऑर्बिटल मिक्स हो गया। एंड मिक्स होने के बाद, मिक्स होने के बाद वो चारों तुम्हारा हाइब्रिडाइज्ड स्टेट फॉर्म हो गया।
अगर तुम राइस को बताओ एस ऑर्बिटल, अगर तुमने बताया राइस को एस ऑर्बिटल, दाल को पीएक्स ऑर्बिटल, वेजिटेबल को पीवाई ऑर्बिटल और चटनी को पीजेड ऑर्बिटल, तो क्या होगा? हर एक प्लेट में राइस होगा मतलब एस, हर एक प्लेट में दाल होगा, हर एक प्लेट में वेजिटेबल होगा, हर एक प्लेट में चटनी होगा, मतलब हर एक प्लेट में there are equal contribution of s and three p's orbital sir. So ये जो तीनों जो स्टेट है, ये जो तीनों स्टेट, उसके साथ ये जो एस स्टेट, एस ऑर्बिटल का स्टेट है, ये जो चारों स्टेट, ये चारों स्टेट को मिला के डीजेनरेट चार स्टेट बन गया, डीजेनरेट फोर स्टेट अपने तरफ से बन गया। एंड वो जो चारों स्टेट है उसका एनर्जी क्या हो गया? इक्वल हो गया। उसका एनर्जी क्या हो गया? इक्वल हो गया। sp3, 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 sp3। So within that each sp3 orbital contribution क्या है? एक एस ऑर्बिटल का कंट्रीब्यूशन है और तीनों पी ऑर्बिटल का कंट्रीब्यूशन है। मतलब अगर मैं hundred percent hundred percent contribution पकड़ लूं तो उस 100% कंट्रीब्यूशन के अंदर एस ऑर्बिटल का कंट्रीब्यूशन कितना होगा? 25%, और बाकी तीनों पी ऑर्बिटल का कॉम्बिनेशन कितना होगा, कंट्रीब्यूशन कितना होगा? 75%। ओके, ठीक है ना? तो ये आ गया आपका ये स्टेट, हाइब्रिडाइज स्टेट sp3 चार और 4 sp3 hybridised orbital. क्यों हुआ? क्योंकि केमिस्ट्री को छोड़ के बताओ, क्योंकि खाने के लिए ये एप्लीकेबल नहीं है, मैं नहीं खा सकता सिर्फ राइस और सिर्फ दाल और सिर्फ वेजिटेबल और सिर्फ चटनी। इसीलिए मैंने क्या किया, इसीलिए मैंने मिक्स किया। हर एक प्लेट में सभी चीज, सभी चीज हर एक प्लेट में बैठा है, इधर सभी, सभी प्लेट में हर एक चीज है। तो कोई भी लड़का, कोई भी बॉयज, कोई भी प्लेट का चीज खा सकता है, ठीक है। तो इसीलिए क्या हो गया, ये जो चारों हाइब्रिडाइज स्टेट हो गया, ठीक है। तो कैसा दिखना होगा, कैसा दिखता है ये देखो, एस ऑर्बिटल क्या है? Spherically symmetrical. एस ऑर्बिटल क्या है? Spherically symmetrical. एंड क्या है? There are three p orbital. One thing is px, देखो एक्स एक्सिस की तरफ जा रहा है पीएक्स, वाई एक्सिस के तरफ जा रहा है PY and Z axis के तरफ जा रहा है पीजेड। तो ये जो एस ऑर्बिटल है ये मैंने थोड़ा नीचे ड्रॉ किया हुआ है क्योंकि इसका एनर्जी लेवल कम है। एंड ये जो ऊपर का जो तीनों पी है P X, P Y, P Z, ये तीनों को मिला के क्या हो गया, तीनों sp3 hybridized orbital, 3sp4 sp3 hybridized orbital. ऊपर का लोब देखो बढ़ गया और नीचे का जो लोब है वो थोड़ा छोटा हो गया, नीचे का जो लोब है वो थोड़ा छोटा हो गया, नीचे का लोब थोड़ा छोटा हो गया। ठीक है, अगर मैं इसके साथ समझ जाऊं तो क्या होगा, देखो ये हो गया तुम्हारा, देखो ये एक sp3 hybridized orbital है। तो ये जो एक sp3 hybridized orbital है ये ऊपर हो गया तुम्हारा, ये एक sp3 hybridized orbital, ये तो फट गया, एक हाथ फट गया, छोड़ दो। तो ये एक sp3 hybridized orbital है तुम्हारा ऊपर, एक sp3 hybridized orbital है तुम्हारा इधर इस तरफ, एक sp3 hybridized orbital है उधर, और, और एक जो sp3 hybridized orbital है ये है इधर। ठीक है, तो एक जो sp3 hybridized orbital ये है तुम्हारा ऊपर, एक जो sp3 hybridized orbital है एक तुम्हारा नीचे, मतलब इस तरफ, इस तरफ तुम्हारे तरफ है इधर, और एक जो sp3 hybridized orbital है ये हो गया तुम्हारा पीछे का तरफ, और ये जो sp3 hybridized orbital है ये हो गया आपके इधर। तो एक चीज आप समझ लो, एक चीज आप समझ लो क्या है, अगर आप लोग एक sp3 और इस sp3 और इस sp3 को आप लोग प्लेन में बैठाना चाहो, ये sp3 और ये sp3, मतलब ये जो व्हाइट कलर का है और ये जो कलर का है, तो ये जो sp3 और ये जो sp3 है, अगर दोनों sp3 को आप प्लेन में बिठाना चाहो तो एक sp3 का क्या कहां होगा, नीचे करके तुम्हारे पीछे के तरफ, और एक जो sp3 है वो हो गया तुम्हारा सामने के तरफ, और एक sp3 हो गया तुम्हारा सामने के तरफ। मतलब एक sp3 ऊपर, एक sp3 तुम्हारे तरफ, और एक sp3 पीछे के तरफ, और एक sp3 इधर। ठीक है, तो देखने में कैसा होगा, ऐसे होगा, ऐसे एक sp3 तुम्हारा ऊपर, एक sp3 और बाकी का जो तीनों sp3 है वो तीनों नीचे के तरफ, पर एक हो गया तुम्हारे तरफ अबव द प्लेन, एक sp3 बिलो द प्लेन, मतलब इस जो बोर्ड है उसके उधर, और ये जो है ये इस प्लेन में, मतलब ये जो दोनों, ये जो दोनों sp3 है, ये दोनों sp3 प्लेन में है, ये जो दोनों sp3 ये इस बोर्ड के प्लेन में है, और ये जो sp3 है ये तुम्हारे तरफ है, और ये जो sp3 है ये बोर्ड के बि-, मतलब पीछे है, ठीक है। तो एंड इसका ओरिएंटेशन क्या है, ऊपर जो sp3 है और इधर जो sp3 है, इसके अंदर जो एंगल है वो एंगल है 109 डिग्री 28 मिनट, 109 डिग्री 28 मिनट। एंड अगर मैं इसको एकदम पीछे ड्रॉ करके ले जाऊं तो जो एंगल है ये क्या है, 70 डिग्री 32 मिनट, 70 डिग्री 32 मिनट। ये भी हो जाएगा आपका 72 डिग्री, 70 डिग्री 32 मिनट, एंड ये भी हो जाएगा आपका 70 डिग्री 32 मिनट, है कि नहीं? ठीक है। तो ये हो गया आपका एक sp3, ये हो गया आपका एक sp3, ये हो गया आपका एक sp3 और ये हो गया आपका एक sp3। अब चारों हाइड्रोजन को पकड़ लो, देखो एक इधर एक हाइड्रोजन है, एक इधर एक हाइड्रोजन है, एक इधर एक हाइड्रोजन है और एक इधर एक हाइड्रोजन है, ठीक है। तो देखो हेड ऑन ओवरलैप हो रहा है, तो हेड ऑन ओवरलैप होने के बाद कि, क्या टाइप ऑफ बॉन्ड रेडी होगा आपके पास, सिग्मा, सिग्मा बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा ना। तो देखो ये इलेक्ट्रॉन और ये इलेक्ट्रॉन, इस दोनों को शेयर करके एक बॉन्ड हो गया, ये इलेक्ट्रॉन ये इलेक्ट्रॉन दोनों को शेयर करके एक बॉन्ड हो गया, और ये इलेक्ट्रॉन ये इलेक्ट्रॉन दोनों को शेयर करके एक बॉन्ड हो गया, एंड ऊपर भी एक बॉन्ड हो गया। एंड हर एक जो बॉन्ड है उसका नेचर क्या है, ये देखो, ये देखो, ये तीनों बॉन्ड हो गया। तो ये जो चारों के चारों बॉन्ड है, नीचे तीन ऊपर एक, तो ये जो चारों के चारों बॉन्ड है, नेचर क्या है, इस बॉन्ड का नेचर क्या है, sp3 of carbon plus sp3 of carbon plus 1s of hydrogen. इसका नेचर भी सेम है, sp3 of carbon plus 1s of hydrogen. इसका भी नेचर सेम है, 1s of hydrogen plus sp3 of carbon, ठीक है ना। जो हर एक जो बॉन्ड है उसका नेचर सेम है, उसका नेचर सेम है। और अगर मैं ये जो below the plane above the plane आपको समझा है तो क्या है, एक बॉन्ड हो गया आपका ऊपर, एक ऊपर, और एक जो बॉन्ड है ये है आपका उसी प्लेन में नीचे, नीचे इस तरफ, एक ही प्लेन में है इस तरफ। और क्या है, एक आपके तरफ है और एक मेरे तरफ पीछे के तरफ है, पर झुका हुआ, क्योंकि there are the bond angle between two bond, bond angle between any two bond it will be 109 degree 28 minute. मतलब एक ऊपर एंड तीनों के तीनों नीचे, एक प्लेन में है, एक आपके तरफ है, एक मेरे तरफ है। तो जो आपके तरफ है मतलब above the plane of the paper, उसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, और जो below the plane of the paper है उसको हम ऐसे लिख सकता हूं, ठीक है। तो ये हो गया आपका पूरा sp3 हाइब्रिडाइजेशन, ये हो गया आपके पास पूरा sp3 हाइब्रिडाइजेशन कंप्लीट। इसके बाद मैं sp2 में आऊंगा, उसके बाद मैं sp में आऊंगा, ठीक है।